क्या हाल है साथियों, मैं विकास तोमर आपके अपने trustworthy channel study for civil services पे आज आपके समक्ष लेके आ गए हैं अट्ठाईस जून का current affair हिंदी इंग्लिश दोनों ही भाषाओं में। UPSC और अदर स्टेट पीसी एग्जामिनेशन के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है आज का सेशन। देखिए, UPSC और EPFO का हमारा कंप्लीट पेड ग्रुप चालू है और EPFO का 30 जून से कम नया जो है 60 दिन का क्रैश कोर्स चालू होने वाला है, आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। ये और अगर आप लोग चाहें तो टेस्ट सीरीज का भी पेड ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। ज़्यादा जानकारी के लिए eight five six four double eight zero five three zero और nine six nine six zero double six zero eight nine पे कॉल कर सकते हैं। ठीक, देखिए हमारे जो है सोशल मीडिया के हैंडल्स हैं, इंस्टाग्राम पे आप study for civil dot services और टेलीग्राम पे only current affair और टेलीग्राम पे मेन चैनल हमारा जो है study for civil services join कर सकते हैं। इसके अलावा UPSC सिर्फ अगर आपका एम है तो UPSC संबंधित टेलीग्राम पर ओनली UPSC सर्च करेंगे आप जाकर टेलीग्राम एप्लीकेशन पे, तो आपको UPSC वाला चैनल मिल जाएगा, ओनली UPSC लिखना होगा। ठीक, प्रीलिम्स और मेंस के लिए इंपॉर्टेंट Topics जो आज के हैं वो हैं आपके Sant Kabir Das Jayanti, इनके बारे में जानेंगे पूरी चीज़। LiDAR बेस्ड सर्वे जो है Forest Areas का कराया गया है। इंडिया ने कंप्लीट कर लिया है अपना term as chairman of international labour organisation की Governing Body का। ठीक, क्या चीज़ है जानेंगे। और परिवर्तनकारी शहरी मिशनों के छः वर्ष, छः वर्ष जो अभी पीछे हैं उसमें अर्बन मिशन जो है क्या क्या चलाए गए हैं, स्मार्ट सिटी, अमृत और वो सारी चीज़, उनके बारे में जानेंगे। Pakistan को लगातार अपना जो है अपने आप को साबित करते हुए Pakistan लगातार बना हुआ है FATF, ठीक, FATF की grey list में। ठीक, और देखिए पहला जो हमारा आज का टॉपिक है वो है Sant Kabir Das Jayanti. इंपॉर्टेंट है, भक्ति मूवमेंट के काफ़ी बड़े ये जो है एक तरीके से प्रोपोनेंट हैं जो है, इसलिए भक्ति मूवमेंट और सूफीज़्म वैसे ही वैसे भी चाहे मेंस हो चाहे प्रीलिम्स हो, दोनों में ही बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। बर्थ एनिवर्सरी Sant Kabir ji की अभी सेलिब्रेट करी गई ज्येष्ठ पूर्णिमा को, जून ट्वेंटी फोर्थ को। ठीक, इनका बर्थ कब हुआ था ये अनक्लियर है, मतलब इसमें साफ नहीं है। कोई कहता है तेरह सौ अट्ठानवे से चौदह सौ अड़तालीस, ठीक, यानी थर्टीन नाइन्टी एट से लेके फोर्टीन फोर्टी एट तक। कोई कहता है कि भैया ये फोर्टीन फोर्टी से लेके फिफ्टीन एटीन तक हुए थे, तो इसमें मतलब अभी क्लियर नहीं है। ठीक, हालांकि कुछ चीज़ें जो क्लियर है वो ये है कि कबीर जी का जन्म जो है वाराणसी में एक अविवाहित माँ से हुआ था। उनका जन्म एक बीज रहित गर्भाधान से, हाथ की हथेली से उनका प्रसव हुआ था। मतलब इस तरीके से कुछ ये है जैसे होता है ना मैथोलॉजिकल टाइप से, तो वैसा है यहाँ पे जो लिया दिखा है, मतलब जो दिया गया था कंटेंट वैसा मैं देख इसको पढ़ रहा हूँ। तो बाकी माता ने कबीर जी को तालाब में तैरती टोकरी में छोड़ दिया था, ऐसा कहा जाता है। ठीक, और बाद में नवजात कबीर को उठा उठाया गया, उन्हें एक मुस्लिम परिवार ने पाला। बचपन में इन्हें जो है मुस्लिम परिवार ने पाला।
और देखिए कभी कभी ऐसा भी होता है, there is a blessing in disguise, उसमें ये हुआ कि इनका जो एक होराइजन था, सोचने का तरीका था, वो हिंदुओं में और मुस्लिमों में काफ़ी मतलब वाइड हो गया। इन्होंने कई काफ़ी चीज़ें ऐसी देखी या इनके अंदर कुछ ऐसी बात थी जो इन्होंने एक अपना ही एक रिलीजन चालू किया जिसको कबीर पंथ बोलते हैं। ठीक, इन्होंने हिंदू मुस्लिम में जो भी ऐसे कोई खामियां थी, ये नहीं मानते थे कि हर चीज़ जो रिचुअल आप कर रहे हो सही है। ठीक, वो जो उनको लगता कि नहीं गलत है तो ये बोलते भी थे। जैसे हम लोग है ना, कई सारी चीज़ें हमें लगती तो है गलत, लेकिन हम बोलते नहीं है। तो इनके अंदर वो वो थी बात थी कि गलत को गलत बोलने की भी ताकत होनी चाहिए, वो चीज़ थी। तो देखिए कबीरदास जो है पंद्रहवीं सेंचुरी में ये पोएट भी थे, सेंट भी थे, मतलब एक कवि भी थे, संत भी थे। उन्होंने अपनी जो जो उन्होंने लिखा उससे हिंदुज़म में हिंदुइज़्म में जो है भक्ति मूवमेंट में काफ़ी फ़र्क पड़ा, काफ़ी प्रभाव डाला। साथ ही साथ सिखिज्म का जो है, जो सिख में गुरु ग्रंथ साहिब है उसमें भी इनके काफ़ी सारे वर्सेस आते हैं। तो देख रहे हो, हिंदुज़म हो गया, मुस्लिम आपका इस्लामिज़्म हो गया और आपका जो है सिखिज़्म, इन सब में देखिए इनका इन्फ्लुएंस आ रहा है। उनके जो मतलब होली बुक्स हैं या फिर वैसे कह सकते हो, उसमें भी इनके जो है लिखे हुए दोहे, जैसे कहते हैं ना कबीर के दोहे वाली चीज़ जो है वो उसमें इंक्लूड करी गई है। इनकी पहली जो है अर्ली लाइफ में मुस्लिम फैमिली ने इनको पाला था, लेकिन इनका स्ट्रॉन्ग इन्फ्लुएंस था इनके ऊपर। किसका? जो हिंदू भक्ति लीडर थे रामानंद, उनका बड़ा प्रभाव था कब कबीर जी के ऊपर। तो ध्यान रखना, रामानंद जी का प्रभाव कबीर जी के ऊपर काफ़ी था। ठीक, मुस्लिम फैमिली में पलने के बाद भी, और क्योंकि रामानंद जो है एक भक्ति लीडर थे, कबीर जो है काफ़ी क्रिटिकल थे, जो भी जो संगठित रूप से जो धर्म चल रहे हैं उनके खिलाफ वो क्वेश्चन करते थे। जैसे क्वेश्चन करना बड़ी बात है, क्वेश्चन ये करते थे कि मीनिंगलेस जो अनएथिकल अनएथिक जो प्रैक्टिस, जैसे सती है, सती कुछ ज़रूरी तो ना था, मतलब ये कोई महिलाओं को के ऊपर एक वो था, उनके ऊपर जो है एक तरीके से अपमान भी था, उनके साथ उनकी लाइफ के साथ में खिलवाड़ा था। तो जैसे इस तरीके की अनएथिकल प्रैक्टिसेस हैं, चाहे वो मुस्लिम में हो, रिलीजन में हो, चाहे हिंदू में हो, सब सबके खिलाफ बोलते थे। ठीक, उनकी लाइफ टाइम में उन्होंने जो है दोनों लोग ही, अब आप समझना, जब तक वो जीवित थे, चाहे हिंदू हो चाहे मुस्लिम, दोनों उनके जो है जान के दुश्मन बने रहते थे भैया। ठीक, और बाद में जब इन्होंने कुछ खूब क्वेश्चन किए, लगातार अपने लगे रहे, देखो सच्चाई को कोई रोक नहीं सकता है, ठीक, उसकी बुराई तो कर सकता है लेकिन रोक नहीं सकता है। वो खुद ही जो कि जो बुराई कर रहा है उसको खुद भी अपने जहन में जब देखेगा वो, तो वो समझता है कि हाँ यार ये है तो बंदा बात सही कह रहा है। ठीक, और जब देखो जब वो उनकी डेथ हुई कबीर जी की, तो हिंदू और मुस्लिम दोनों ही लाइन लगा के कहने लगे नहीं नहीं ये तो हमारे धर्म के थे, ये तो हमारे धर्म के थे। ठीक, तो ये होता है चीज़। ठीक, और ये काफ़ी जो है समर्थक थे भक्ति मूवमेंट के।
इन्होंने अपना एक रिलीजियस समुदाय भी चालू किया था कबीर पंथ नाम से, ठीक। और कुछ जो इनकी रचनाएं हैं, जो कृतियां हैं, वो ये है, कबीर और उनके फॉलोअर जो है उनको क्या बोला जाता था, बानीज बोलता था। बोल जो उनके फॉलोअर्स थे वो वर्बली कंपोज पोएम कुछ होती थी जो उनको बाणी बोला जाता था कि कबीर की बाणी है ये, ठीक। ये फॉलोअर्स ये सब लोग जो है इसको फॉलो करते थे, बानीज को जो है गाते थे इस तरीके से। और जो ये सॉन्ग्स थे बानीज, इसमें कई सारे जो है आपके कपलेट्स थे, ठीक है ना, गद्य थे, पद थे, दोनों शामिल थे, ठीक। वेरिस और कई सारे दोहे जो है इसमें थे। और सखी जो था, ठीक, जो आखिरी सखी मतलब जो मतलब है या फिर उसका मतलब विटनेस होता है, और उसमें यह है कि एविडेंस ऑफ द ट्रुथ, कविताएं सत्य का प्रमाण होती हैं, ये कहा गया है, ठीक। और जो इनके लिटरेरी वर्क है, कंपोजिशन है, जैसे कि कबीर बीजक, कबीर पराचाई, सखी ग्रंथ आदि ग्रंथ जो सिख में लिया गया, और कबीर ग्रंथवली जो है आपकी राजस्थान वाली, ठीक। अब इन सब में एक चीज़ ये बात है कि आदि ग्रंथ जो सिख वाला है उसको छोड़ के, ठीक, डिफरेंट वर्जन जितने भी हैं, कबीर बीजक हैं, इन सबके कई सारे जो है वर्जन्स हैं, कई सारे इसके वो लिए गए हैं। फॉर एग्जांपल कबीर बीजक जो है दो मेजर जो है संस्करणों में मौजूद है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है कबीर जी से संबंधित। और भक्ति मूवमेंट जो है ओवरऑल और सूफिज्म बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देखिए अभी क्या हुआ है कि लिडार आधारित बेस्ड एक जो है सर्वे हुआ है वन वन एरियाज का, यानी वन क्षेत्रों का। लिडार देखिए एक तरी एक एक तरीके का किसी भी जगह जगह को स्कैन करने का एक तरीका है और ये थ्री डी फिगर बना देता है, ठीक। आप लेज़र को उपयोग करते हुए लेज़र की किरणों को, जैसे हम लोगों ने अभी पढ़ा था ना डॉपलर शिफ्ट, या डॉपलर वाला शिफ्ट पढ़ा था ना, रडार किस तरीके से काम करता है, वैसे ही यहाँ पे भी है। लेज़र की किरणों को जो है किसी आप लोकेशन पे, एरिया पे जो है वहाँ पे बीम करते हो, वहाँ से जैसे जैसे वापस आता है, अगर जैसे मान लीजिए बीम किया कोई जगह सतह टकराई तो जल्दी बीम होके वापस हो जाएगी, वापस रिफ्लेक्ट हो जाएगी, ठीक। कोई आगे है तो वो फिर देर से आएगी। तो इस तरीके से क्या होता है कि ये उसकी पूरी एक जो है पूरी एक तरीके से पूरा स्कैन बना देता है, ठीक, थ्री डी स्कैन। और यहाँ पे जो लिडार का यूज़ किया गया है लेज़र किरणों वालों का, ये है कि जो Forest Areas हैं उनको इसने स्कैन किया और ये पता किया कि कहाँ कहाँ पे वाटर एक्वीफर्स जो होते हैं, ठीक, जैसे कितना कितना मतलब उन वन एरियाज़ में, जो Forest Areas में कितना पानी है, ठीक, कितना ग्राउंड वाटर है, ताकि जो वहाँ के लोग हैं और जो जीव जंतु हैं वो और ओवरऑल भी Forest Areas जो है अच्छे से फल फूल सके। ये चीज़ यहाँ पे पूरा बताया गया है, ठीक। दस स्टेट में ये हुआ है।
और जावड़ेकर जी जो हमारे environment मिनिस्टर हैं, उन्होंने ये रिपोर्ट का मतलब मंगाई कि भैया Forest एरिया जहाँ पे पानी की कमी है, उसको लिडार के ज़रिए जो है आप उन एरियाज़ का सर्वे कराइए और निकालिए। ये सर्वे कहाँ कहाँ करी किया गया? आपका आसाम, बिहार, छत्तीसगढ़, गोवा, झारखंड, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, मणिपुर, नागालैंड, त्रिपुरा। ठीक, आपका जल शक्ति मंत्रालय जो है उसके पास जो है एक पीएसयू है, ठीक, वैपकॉज नाम से, उसने जो है इसको किया था, चालू किया लिडार के ज़रिए। अट्ठारह करोड़ रुपए दिए गए थे। छब्बीस स्टेट्स में इसको कार्यान्वयन किया गया है, लागू किया गया है। इसका बेनिफिट देखिए यही है कि ग्राउंड वाटर कहाँ पे है, रिचार्ज हो रखा है कि नहीं हो रखा है, अगर नहीं हो रखा है तो हम उसके हिसाब से प्लानिंग कर सकें। ज़्यादा अच्छा डेटा आपको मिल गया है इससे, लिडार की मदद से, नई technology की मदद से, ये वाली बात है। ठीक, ये लिडार जो है technology और ये हेल्प करेगा कि हम वाटर को ज़्यादा से ज़्यादा जो है पानी को जो है पहुंचा सकें लोगों तक। और जो फॉडर है इन जंगल्स, फॉडर आप समझ रहे हो, जो खाने के लिए जीव जंतु जो होते हैं, चारा, जिसको चारा जिसको बोलते हैं, उनके लिए वो भी हम मुहैया करा सके, पानी मुहैया करा सकते हैं, जिसकी वजह से जो है सबसे मेन चीज़ जो अभी बहुत ज़्यादा प्रचलन में है, मूवी तक बन रही है, ह्यूमन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट ना हो। ये हो रहा है क्यों? क्योंकि ह्यूमन जा रहा है एनिमल की टेरिटरी में, एनिमल ह्यूमन की टेरिटरी में नहीं आ रहा है। इंक्रोचमेंट लगातार बढ़ता रहा, जंगल छोटे करते जा रहे हैं, लोग खेती करते जा रहे हैं, मवेशी अपने बढ़ाते जा रहे हैं, चराते जा रहे हैं। तो एनिमल जो है, एक रीज़न ये भी है कि एनिमल्स कई जगह पे, जैसे कि टाइगर है, तो वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी जो है कंजर्वेशन की वजह से उनकी संख्या भी बढ़ी है, ठीक। और ह्यूमंस तो लगातार बढ़ ही रहा है, तो उनके बीच में कॉन्फ्लिक्ट बहुत ज़्यादा हो रहा है। तो कॉन्फ्लिक्ट को रोकने के लिए जो है ये सारी चीज़ें की जा रही है। अभी अभी एक जो है नई पिक्चर आई है, मूवी आई है, ठीक। खाली समय ज़रूर निकालिए, ऐसा है कि एंजॉय भी करना है, ऐसा नहीं करना है कि बिल्कुल जो है आप लगातार जो है हार्ड वर्क भी करिए, स्मार्ट वर्क भी करिए, टाइम मिले तो अपने आप को रिलैक्स भी करिए। शेरनी नाम से एक पिक्चर आई है, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि किस तरीके से ग्राउंड पे क्या रियलिटी रहती है, उसको काफ़ी अच्छा उन्होंने दिखाया है, आप चाहे तो एक बार देख सकते हैं, ठीक। और इन रिपोर्ट्स में यही है कि कई लोग जो है ग्राउंड वाटर रहेगा Forest Areas में, तो जो एनिमल्स हैं वो भी पानी के चक्कर में, ठीक, पानी चक्कर में इधर उधर नहीं घूमेंगे। और साथ ही साथ जो है इसके साथ मृदा और, और जो है जल का संरक्षण भी किया जा सकता है। और रेन वाटर को आ, मतलब जब पानी वर्षा हो तो उसको जो है आपका आ, रोका जाए, एक जगह रिचार्ज किया जाए, आपका पेड़ लगाओ तो उसकी वजह से क्या होगा, वो रन ऑफ नहीं हो जाएगा। जैसे मान लीजिए ऐसे इस कोई ज़मीन है, ठीक, तो पानी बरसता है तो ये सीधे पानी इधर चला जाता है, ठीक। लेकिन अगर आप यहाँ पे पेड़ लगा दो तो यहाँ पे क्या है, क्या ये बायो ड्रेनेज हो जाएगा, इसको मतलब यहाँ पे ग्राउंड वाटर रिचार्ज हो जाएगा।
ठीक, और कैसे स्थलों को कैसे चुना गया, कई जगह जो है आपका जो डिग्रेडेड ज़मीनें थीं और जहाँ पे देखा गया कि वाटर या फिर फॉडर या चारे को ऑगमेंट करना है, तो उन जगहों पे जो है आपका लिडार का यूज़ किया। नब्बे प्रतिशत तक इसकी एक्यूरेसी ऐसा बोला गया है। लिडार क्या होता है? Light detection and ranging technology है, रिमोट सेंसिंग technology है, रिमोट सेंसिंग technology है। जैसे कि आपके जो आपके जो सेटेलाइट्स भी होते हैं, ठीक, जीएसएलवी तो किसके लिए यूज़ होता है, ज़्यादातर कम्युनिकेशन इन सब के लिए यूज़ होता है, ठीक। बाकी जो है इनसैट और ये सब जो है वो रिमोट सेंसिंग होते हैं, ठीक, दूर दूर से जो है सेंस कर लेते हैं क्या चीज़ है क्या नहीं। और इसमें देखिए वही है, पल्स लेज़र का यूज़ करते हैं, फेंकते हैं उसको, लेज़र वापस आती है और जो फ्रीक्वेंसी डिफरेंसेस आता है उसको ये मान लेता है कि ये जो है इसको पॉज करके आप जो है इसको बड़ा करके पढ़ सकते हैं। लिडार और रडार के बीच में डिफरेंस दिया गया है, ठीक। लिडार जो है एक मेथड है जिससे वही रिफ्लेक्ट होके वापस आता है, फ्रीक्वेंसी डॉपलर शिफ्ट टाइप का ही है। और इसमें क्या क्या इसके इंस्ट्रूमेंट में क्या क्या चीज़ें होती हैं, देखिए जीपीएस भी होता है स्पेशलाइज्ड, ठीक, लेज़र तो है ही, स्कैनर भी है ये, और जीपीएस रिसीवर भी है। एप्लीकेशन देखिए वही है कि इसका थ्री डी रिप्रेजेंटेशन बना देता है एरिया का, अर्थ सरफेस, ओशियन बॉटम, और लेज़र रिटर्न करती है जिस हिसाब से डिफेंसेस जो भी होंगे उसके हिसाब से जो है आपका लेज़र वेवलेंथ अलग अलग होगी। आप तो आप उसका पूरा जगह का स्कैन बना सकते हो, चाहे वो स्थलीय हो, एयरबॉर्न हो, हवाई हो या फिर मोबाइल एप्लीकेशन हो, कोई और भी। पीछे आप लोग को याद आ रहा है कि एक मैंने आप लोग को ये पढ़ाया भी था कि जो रेलवे ट्रैक है उसको भी लिडार के जरिए जो है इसको हेलीकॉप्टर पर लटका कर या इंस्ट्रूमेंट को लिडार से पूरा जो है इसका ट्रैक का वो किया जा रहा है, सर्वे किया जा रहा है। याद आ रहा है किसी को जो शुरुआत से जुड़े हुए हैं मेरे साथ दिसंबर से, उनको जो याद आ रहा होगा। देखिए अगला जो हमारा टॉपिक है कि इंडिया ने कंप्लीट कर लिया है governing body ILO international labour organisation जो है उसकी जो एक एग्जीक्यूटिव बॉडी होती है, जो कार्यकारिणी होती है, जिसको गवर्निंग बॉडी बोला जाता है, वो उसका भारत अभी चेयर था। अपूर्व चंद्रा जी, EPFO वालों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अपूर्व चंद्रा जी जो है ये अध्यक्ष थे, सेक्रेटरी जो आपके लेबर एंड एम्प्लॉयमेंट के हैं, श्रम और रोजगार मंत्रालय के, वो चेयर थे, मतलब चेयरमैन बने हुए थे governing body international labour organisation के, ठीक। और उन्होंने जो है ये अक्टूबर 2020, पिछले अक्टूबर 2020 से जून 2021 तक इस पोस्ट पे बने हुए थे, ठीक। और इंडिया को ये जिम्मेदारी 35 साल के गैप के बाद मिली थी। और इस इस दौरान जो है इंडिया ने कितने, इंडिया की चेयरमैनशिप के दौरान कई सारी गवर्निंग बॉडी की मीटिंग भी हुई, ठीक। आपका अक्टूबर 2020 में हुई, मार्च 2021 में हुई, अभी जून 2021 में भी हुई वर्चुअल मोड में, ठीक।
आगे ये है ILO जो है आपका यूनाइटेड नेशन की एक एजेंसी है। इसका जो मैंडेट है, जो उद्देश्य है, वो है कि सामाजिक और आर्थिक जो है न्याय मिले और साथ ही साथ कैसे मिलेगा? जब आप इंटरनेशनल लेबर के मानक बनाओ, स्टैंडर्ड बनाओ कि भैया इतने मिनिमम वेज होना चाहिए, सोशल security होनी चाहिए, बीमा से संबंधित, इंश्योरेंस से संबंधित, ये सारी जो है स्कीम होनी चाहिए। इसको कब जो है स्थापित किया गया था? आपका अक्टूबर 1919 में हुआ था, जब लीग ऑफ नेशंस बनाया गया था वर्ल्ड वर्ल्ड वॉर वन के बाद में, ठीक। और ये पहला और बहुत सबसे पुराना स्पेशलाइज्ड एजेंसी है यूएन का। ILO में जो है आपके एक सौ सत्तासी मेंबर हैं, ध्यान रखो 187 मेंबर्स हैं, जिसमें से आपका देखा जाए तो एक सौ तिरानवे जो यूएन के मेंबर स्टेट्स हैं उसमें से एक सौ छियासी हो गए, और इसके अलावा जो है कुक आइलैंड्स है। तो आप लोग ये बताना है कि क्या यूएन में कुक आइलैंड्स का मेंबर नहीं है क्या? ठीक, आपका ILO का जो हेडक्वार्टर है वो है जिनेवा, आपका स्विट्जरलैंड में, और इसकी गवर्निंग बॉडी जो होती है वो कार्यकारिणी होती है इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन की। ये साल में तीन बार मिलती है, मार्च, जून और नवंबर में, ठीक। और ILO, अब देखिए इसके क्या-क्या कार्य होते हैं कार्यकारिणी के, गवर्निंग बॉडी के, कि ये डिसीजन लेता है कि ILO की नीति क्या रहेगी, क्या एजेंडा रहेगा इंटरनेशनल लेबर कॉन्फ्रेंस का, जब कॉन्फ्रेंस सारे देश आते हैं, मिलते हैं, समारोह होता है, सम्मेलन होता है, और क्या-क्या प्रोग्राम है, बजट है ऑर्गेनाइजेशन का, ठीक, ये सारी चीज़ों पे जो है कार्यकारिणी का डिसीजन रहता है। डायरेक्टर जनरल जो है उसको निर्वाचन भी Governing Body ही करती है, डायरेक्टर जनरल ऑफ ILO, ठीक। और रिक्वेस्ट इंफॉर्मेशन करता है मेंबर स्टेट्स का कंसर्निंग लेबर के मैटर, श्रम से संबंधित जो भी है मैटर, उनके संबंधित कोई मेंबर स्टेट बोलना चाहता है, कोई बताना चाहता है, कोई कमीशन अपॉइंट करना है, इंक्वायरी बैठानी है, सुपरवाइज करना है, पर्यवेक्षण करना है, ठीक, आपका इंटरनेशनल लेबर ऑफिस में ये सारे काम भी जो है आपका Governing Body के द्वारा करवाए जाते हैं, लागू कराए जाते हैं, ठीक है। तो ये था हमारा अगला जो इम्पोर्टेंट हमारा टॉपिक है वो है छः साल पूरे हो गए हैं आपका परिवर्तनकारी शहरी मिशनों के संबंध में। शहरी मिशन में देखिए, अब शहरीकरण क्या होता है कि आप पॉपुलेशन बढ़ रही है वहाँ पर अर्बन एरियाज में, तो अब उनके लिए एम्यूनिटीज़ का, पानी का, घर का, जो है रहने का, सारी चीज़ें इंतजाम में करना है, गवर्नेंस करना है, तो एक अर्बन से संबंधित जो शहर से संबंधित कई सारे मिशन बनाए गए, ठीक, जैसे कि आपका स्मार्ट सिटी मिशन, ठीक, Atal mission for urban rejuvenation and urban transformation AMRUT हो गया, आपका प्रधानमंत्री आवास योजना अर्बन हो गया। तो ये इन सबको जो है छः साल हो गए। Ministry of housing and urban affairs के अंतर्गत ये सारी चीज़ें हुई हैं, तो ये इनके बारे में थोड़ा जान लेते हैं। अब देखिए क्या इंपॉर्टेंट आयोजन के, अभी आयोजन हो रहा था छः साल का जो है बनाया जा रहा था, जो है एक कोई कमोमरेट किया जा रहा था या फिर हाँ कमोमरेट किया जा रहा था छः साल को कि कैसे कैसे क्या क्या चीज़ें जो है चेंजेस लाई गई हैं इन तीन जो है मेन अर्बन मिशन के जरिए। तो इसके दौरान कुछ लॉन्चेस भी हुए इवेंट के दौरान, जैसे कि इस इंडिया स्मार्ट सिटी अवार्ड, ठीक, अब देखो ऐसा होता है जब कोई अच्छा काम करे तो आप उसको अवार्ड रिकॉग्नाइज भी करो, रिवॉर्ड भी दो, ठीक। नहीं तो क्या होता है अच्छाई करने वाले को ये समझ में नहीं आता है कि वो यार वो उसको कोई प्रोत्साहन नहीं होता है। तो अवार्ड देना, जैसे मैं हूँ, मैं पूरे हर समय आप लोग के लिए तत्पर रहता हूँ, चाहे कहीं भी कुछ भी हो, वॉशरूम में बैठ के वीडियो बनाना हो, चाहे कुछ हो जाए, छः बजे जाना चाहिए, वीडियो जाना चाहिए। कभी आवाज़ ख़राब हो जाती है तो लोग गाली देते हैं, कुछ करते हैं, लेकिन मैं अपने काम से रुकूंगा नहीं, ठीक। तो एक उसका रिकॉग्निशन कैसे है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग लाइक कर सकते हो, जितना ज़्यादा लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करो, तो लगता है कि हाँ भाई जो है ये मिशन जो है हमारा भी जो चल रहा है ये भी सफल हो रहा है, ठीक। तो आप लोग से गुजारिश है, अगर आप लोग को अच्छा लगता है तो आप लोग लाइक बटन ये फ्री है यार, क्या इससे आप लोग का कुछ नहीं जा रहा है, आप लोग बस मेरा जो है मोटिवेशन और ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ाओगे, ये ज़रूरी है। तो उसी उसी तर्ज पे यहाँ पर भी स्मार्ट सिटीज़ बनाई गई, उनमें भी कंपटीशन रहे, उनमें भी जो है जो भी अच्छा कार्य किया है जिन्होंने उसको रिकॉग्नाइज किया जा सके, उसके लिए अवार्ड की घोषणा करी गई। और इसमें फिर देखिए क्या क्या थीम पे अवार्ड दिए गए कि जो है सामाजिक पहलू क्या है, governance, culture, sanitation, economy, environment, इन सब पे। और देखिए वैसे तो इंदौर आगे रहता था, लेकिन सूरत भी इस बार आगे रहा है और ये जो है आपका ज्वाइंटली दिया गया है, ठीक, अगर सिटी को देखा जाए तो। और ओवरऑल स्टेट को अवार्ड में उत्तर प्रदेश को दिया गया अवार्ड, बहुत बड़ी बात है। अगला जो इसमें देखिए चीज़ हुई वो ही है climate smart cities assessment framework 2.0, smart cities assessment framework, ठीक। तो इसमें जो है आपका ये लॉन्च किया गया था सितंबर 2020 और उसका एम जो था कि जो भी रोड मैप है फॉर्मुलेट करो, उसको लागू करो, उसको निगरानी करो अर्बन क्लाइमेट एक्शन पे। आप लोग ने एक फिनोमिनन सुना होगा अर्बन हीट आइलैंड, जैसे जो क्या होता है, मान लीजिए ये बिल्डिंग्स बनी हुई हैं कई कई सारी, तो अगर आप इस इस एरिया का अगर टेम्परेचर देखोगे तो जो आपके अर्बन एरियाज़ के जो आसपास के एरियाज़ हैं जहाँ पे ग्रीनरी है, ठीक है, पेड़ पौधे हैं, खेती और ये सब है, तो अगर मान लीजिए यहाँ पे पंद्रह है तो यहाँ पे जो है सत्रह होगा, तो दो तीन डिग्री का फ़र्क होता है, ज़्यादा गर्म होता है अर्बन एरियाज़, ठीक। टॉप नाइन परफॉर्मिंग सिटीज़ जो हैं इसमें जिनको अवार्ड किया गया चार स्टार की रेटिंग, सूरत, इंदौर, अहमदाबाद, पुणे, विजयवाड़ा, राजकोट, विशाखापट्टनम, पिंपरी चिंचवाड़ और अच्छा पिंपरी चिंचवाड़ कौन से स्टेट में है बताइए, और वडोदरा, ठीक। Climate smart city assessment framework. और इसके अलावा जो है इंडिया स्मार्ट सिटीज़, देखो अर्बन से संबंधित अगर कोई क्वेश्चन आता है तो ये बिल्कुल ट्रेजर है, इन सारे को आप लिख सकते हो। अर्बन जो है आपका अर्बनाइजेशन से रिलेटेड कोई क्वेश्चन आता है, यूपी पीसीएस में तो अर्बनाइजेशन से अलग से एक टॉपिक दे रखा है, ठीक।
आपका UPSC के मेंस के सिलेबस में देखो अलग से एक अर्बनाइजेशन टॉपिक दे रखा है, तो इनको आप लिख सकते हो। Indian smart cities fellows report जो है, इस प्रोग्राम को चालू किया गया ministry of housing and urban urban affairs के द्वारा। इसमें यही है कि जो यूथ है, यूथ लीडरशिप है, जो युवा नेतृत्व है, उसको प्रमोट करना है अर्बन एरियाज में, ताकि वो डिज़ाइन कर सकें अच्छे से अर्बन फ्यूचर को। अगला है ट्यूलिप रिपोर्ट। ट्यूलिप का फुल फॉर्म क्या है? The urban learning internships programme. The urban learning internship programme को लॉन्च किया गया लास्ट ईयर चौथे फोर्थ जून 2020 को in partnership with A I C T E. A I C T C C T E क्या होता है? टेक्निकल एजुकेशन जो होता है हायर एजुकेशन में प्रमोट करता है। ऑल इंडिया जो है करके इसका फुल फॉर्म है। आप फुल फॉर्म जो कमेंट करिएगा इसका। ट्यूलिप जो एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो कनेक्ट करता है ग्रेजुएट, जो लोग स्नातक हो चुके हैं, हो चुके हैं उनको अर्बन लोकल बॉडीज से, ठीक, जो शहरी स्थानीय निकाय हैं उनके साथ में, स्मार्ट सिटी के साथ में, उन दोनों को कनेक्ट करेगा और नए सोल्यूशन निकालेगा सिटीज़ के प्रॉब्लम के। और इस प्लेटफॉर्म पे तो भैया बहुत ही ज़्यादा अच्छा रिस्पांस मिला है। एजुकेटेड यूथ जो नेशन का था वो करीबन सोलह, साढ़े सोलह हज़ार इंटर्नशिप अपॉर्चुनिटीज़ में बनाई गई और भैया ट्यूलिप पोर्टल पर करीबन जो है 1220 इंटर्नशिप ऑन गोइंग है, अभी चल रही हैं। चार सौ सड़सठ यानी four sixty seven internship already complete हो चुकी है, ठीक। अगला जो है cities C I T double I S knowledge project, ये पार्टनरशिप जो है फ्रेंच डेवलपमेंट एजेंसी के साथ किया गया है और यूरोपियन यूनियन के साथ में किया गया है। आपका ये एक तरीके की पार्टनरशिप है नॉलेज प्रोडक्ट के साथ सिटीज़ नाम से, ठीक, 2018 में। और इसमें क्या है कि एक नए तरीके से अप्रोच किया जाता है कि ज-, और जो भी डेवलपिंग डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोजेक्ट है, मान लीजिए कोई चीज़ दिखाया गया जैसे कोई, अ, पर्यावरण को से संबंधित या फिर एयर पोल्यूशन को रोकने के लिए कोई चीज़ प्रोजेक्ट लगाया गया, तो इस तरीके की चीज़ें जो है नए नए अप्रोच इसको दृष्टिकोण से दिखाया जाना। साथ ही साथ जो सस्टेनेबिलिटी है, मतलब आप ऐसा यूज़ करो रिसोर्सेज का कि आगे भी जनरेशन यूज़ कर सकें, और जो इनोवेशन है अर्बन इंफ्रास्ट्रक्चर में, इन सब पे भी ध्यान दिया गया है, ठीक। अब आगे जो हमारे मूलभूत जो यहाँ पे बात हो रही थी, अ, स्कीम्स की, जैसे कि स्मार्ट सिटीज़ मिशन क्या है, एक तरीके से जो सिटीज़ हैं उनको, उन्हीं को, या फिर कोई नई सिटीज़ हैं तो उनको बसाना, तो इसमें रिन्यूअल कराना है, नवीनीकरण कराना, साथ ही साथ रेट्रोफिटिंग भी करना है। रेट्रोफिटिंग ये होता है कि जैसे आपके घर में कोई मशीन है तो उसमें कुछ कुछ चीज़ें चेंज करके हल्का सा और उसको नया बना दो, अच्छे से बना दो, समय के साथ, समय के अनुसार अनुकूल बना दो, ये वाली चीज़ है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने ये मिशन चालू किया था ताकि डेवलप किया जा सके स्मार्ट सिटीज़ और जो सिटीजन नागरिक मतलब के फ्रेंडली हों और सस्टेनेबल हों, मतलब इसमें पर्यावरण का भी न-, जो है वो पहलू को भी ध्यान में रखा गया है। यूनियन मिनिस्ट्री अर्बन डेवलपमेंट की जो है वो रिस्पॉन्सिबल है कि इसको कार्यान्वित कराएं इस मिशन को, स्मार्ट सिटीज़ मिशन को स्टेट गवर्नमेंट के साथ में मिलकर।
ठीक, अगला जो हमारा टॉपिक है वो है प्रधानमंत्री आवास योजना। प्रधानमंत्री आवास योजना गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का जो है एक ये इनिशिएटिव है। इसमें अफोर्डेबल हाउसिंग मतलब सस्ते जो है ऐसे किफ़ायती घर बनाने की बात करी गई थी। दो करोड़ घर बनाने की बात है आपका 31 मार्च 2022 तक। इसके दो पहलू हैं, एक तो अर्बन है, दूसरा ग्रामीण है। और जो है स्कीम को जो कन्वर्ज किया गया है आपके कई सारे और चीज़ों से, जैसे कि आपका आपने हाउस देना है, हाउस के साथ में आपको टॉयलेट भी देना है, बिजली भी देना है, सौभाग्य योजना उसके लिए हो गया, ठीक, आपको एलपीजी देना है उसके लिए उज्ज्वला योजना हो गया, आपको बैंक में जो है उन लोगों को जो है अकाउंट देना है ताकि फाइनेंशियल इन आपका जो है फाइनेंशियल इंक्लूजन हो सके, वित्तीय समावेशन हो सके, तो उसके लिए जो है आपका जनधन बैंकिंग फैसिलिटी दी गई है। ड्रिंकिंग वाटर के लिए जो है मिशन चलाया जा रहा है, है ना, ये सारी चीज़ें। इसके अलावा देखिए अमृत जो आपका अटल मिशन फॉर रेजुवनेशन, ठीक, एंड अर्बन ट्रांसफॉर्मेशन जो है अमृत, इसको लॉन्च किया गया था जून 2015 में, मोदी जी ने लॉन्च किया था। इसमें पहले वैसे हालांकि ये रीपैकेजिंग था, रीब्रांडिंग था, पहले इसको जवाहरलाल नेहरू करके एक J N N U R M करके था, उसी को रीब्रांड करके अमृत लाया गया था। और इसमें फोकस यही था कि जो भी इंफ्रास्ट्रक्चर है, ब्रिजेस हैं, रोड्स हैं, ठीक, बस के कॉरिडोर्स हैं, उन सबको अच्छे से अच्छा बनाओ, सीवेज का नेटवर्क अच्छा करो और वाटर सप्लाई अच्छा करो, और जो प्रोजेक्ट्स रिवाइवल प्रोजेक्ट्स बनाओ अर्बन के, ताकि अर्बन एरिया जो है अच्छे से अच्छे हो सकें। ठीक, तो ये था पूरा। आगे देखिए हम लोग का बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक जो है कि Pakistan को जो फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स है जो कि कार्य करता है मनी लॉन्ड्रिंग, ठीक, जो काले धन को जो है लॉन्डर करके आपका जो है ऐसा धन बना दें जो एक नंबर का लगे, उसको मनी लॉन्ड्रिंग करते हैं। मनी लॉन्ड्रिंग और टेररिज्म की जो फंडिंग है उसको रोकने में पूरे वैश्विक स्तर पर जो है लगा रहता है। उस जो है उस संस्था का नाम है आपका फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स। इनकी दो लिस्ट होती हैं, ग्रे लिस्ट और होता है ब्लैक लिस्ट। ठीक, तो ग्रे लिस्ट में ये होता है कि कुछ ये बोलते हैं, स्टैंडर्ड्स देते हैं अट्ठाईस अट्ठाईस की, उन सबको आपको पूरा करना होता है। तो Pakistan जो है लगातार उनको नहीं पूरा कर पा रहा है, तो इसलिए उसको ग्रे लिस्ट में रखा गया है। अगर इसमें से ज़्यादा बिल्कुल कॉपरेट नहीं करेगा तो उसको ब्लैक लिस्ट में कर दिया जाएगा, और जितने भी टेरर से संबंधित या फिर मनी लॉन्ड्रिंग से संबंधित जो भी इन लोगों के पास में होंगे अकाउंट्स होंगे, उन सबको फ्रीज करा दिया जाएगा, सैंक्शन भी लगाए जा सकते हैं, आर्थिक जो है जो है आपको उनको रोका जा सकता है। तो ये सारी चीज़ें हैं। Pakistan जो है लगातार ग्रे लिस्ट में बना हुआ है 2018 से, ठीक, ग्रे लिस्ट में डाला गया था FATF के द्वारा, और अभी भी 27 है, सॉरी 27 एक्शन दिए गए थे, उसमें 26 ही कंप्लीट कर पाया है। इंप्रूवमेंट तो थोड़ा बहुत कर रहा है, लेकिन फिर भी जो है अच्छा नहीं है, इतनी इंप्रूवमेंट नहीं है कि उनको ग्रे लिस्ट से बाहर निकाला जा सके।
ठीक। और जो है FATF ने Pakistan से बोला था कि जो भी यूएन के द्वारा कुछ ऐसे टेररिस्ट बताए गए कि भैया ये फला फला लोग टेररिस्ट हैं, उनके खिलाफ एक्शन ले नहीं रहा है Pakistan. Pakistan के साथ में दिक्कत है। Pakistan क्या है कि Pakistan टेररिज्म का यूज़ करता है एक तरीके से, स्टेट स्पॉन्सर्ड इसको टेररिज्म बोलते हैं। इस पर देखिए ये क्वेश्चन पूछ भी चुका है UPSC. तो Pakistan जो है एक टेररिज्म को जो है ये कहता है ये गुड टेररिज्म है, मतलब जो है जो इंडिया के खिलाफ काम करे, अफगानिस्तान के खिलाफ काम करे तो उसको गुड टेररिज्म बता देगा। और टेररिज्म का खुद भी शिकार है, ऐसा नहीं है कि वो खुद भी शिकार नहीं, तो उसको बैड टेररिज्म बोलेगा। क्यों? क्योंकि वो जो अगर तुम दानव को पालोगे अपने यहाँ तो यार तुम्हारे ऊपर भी तो अटैक करेगा ही ना, तो उसको बैड टेररिज्म बोल, बोलते हैं भाई साहब। तो इस चक्कर में आप Pakistan का मतलब वजूद बड़ा अजीब सा हो गया है। कभी चाइना आके कोई उनको कुछ कर रहा है, कभी जो टेररिज्म जिसको उन्होंने पाला इंडिया के खिलाफ, अफगानिस्तान के खिलाफ, वो उनको खुद ही खा रहा है, तो उसके यहाँ अजीब सा है। फिर उनके यहाँ जो है वो जो उनके प्रधानमंत्री हैं वो आ जाएंगे, वो बोलेंगे कि महिलाओं के जो है कपड़े सही से नहीं पहनती हैं, तो इस चक्कर में जो है इंसानों जो, जो मेन हैं उनका जो है दिमाग खराब होता रहता है। मतलब फालतू फालतू बातें करते हैं। मतलब एक देश का प्रधानमंत्री इस नीचता से बातें कर रहा है, वो भी पब्लिक प्लेटफॉर्म पे आके पब्लिक को संबोधित करते हुए, तो आप समझ सकते हैं कि उनका क्या हाल है इस समय। ठीक, आम जनता देखिए Pakistan की सही है, लेकिन जो इनके जो हुक्म जो है, जो लोग बैठे हुए हैं ऊपर, ये लोग तो निहायती बिल्कुल बेकार लोग हैं। ठीक, ये उनको अपनी रोटियां चलानी है Pakistan की कि अपना जो है भारत के खिलाफ जहर उगल के। ठीक, भारत में भी ऐसे लोग हैं जिनकी रोटियां उनके हिसाब चल रही हैं। तो ये चीज़ें ख़त्म होनी चाहिए। जो आम जनता है इसमें सबसे ज़्यादा उसका नुकसान होता है। ठीक, अब देखिए यहाँ पे Pakistan से बोला गया था कि हाफिज़ सईद, मसूद अजहर, इनके खिलाफ जो है आप लोग एक्शन लीजिए, नहीं लिए गए हैं ढंग से। और साथ ही साथ जो एंटी मनी लॉन्ड्रिंग चल रहा है, काम चल रहा है, कुछ प्रोग्रेस तो किया है Pakistan ने, लेकिन बहुत ज़्यादा इतना सिग्निफिकेंट नहीं किया कि उनको ग्रे लिस्ट से बाहर निकला सके। साथ ही साथ Pakistan की गवर्नमेंट ने जो मनी लॉन्ड्रिंग हो रही है, करप्शन हो रहा है, टेरर फाइनेंसिंग हो रहा है, इसको रोकने में नाकाम रही है। फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स जो है ये इंटर गवर्नमेंटल बॉडी है, अंतर सरकारी जो है संगठन है। उन्नीस सौ नाइनटीन एट्टी नाइन, उन्नीस सौ नवासी में इसको चालू किया गया था। और पहले तो जी सेवन ने इसको इनिशिएट किया था, पहले इसका काम सिर्फ मनी लॉन्ड्रिंग था, लेकिन बाद में इसको में टेरर फंडिंग को भी जोड़ दिया गया। इसका सचिवालय OECD का हेडक्वार्टर है पेरिस में। 2001 में इसको टेररिज्म फाइनेंसिंग भी जोड़ दिया गया। और इसका उद्देश्य देखिए यही है कि ऐसे मानक बनाओ, ऐसे जो है इफेक्टिव इम्प्लीमेंटेशन करो, मतलब आपको जो है आपका लीगली, ठीक, कानूनी नियामक यानी कि रेगुलेटरी और परिचालन उपाय करो कि लोग जो कंट्री हैं या कंट्री के अंदर जो इस तरीके के लोग हैं वो मनी लॉन्ड्रिंग, टेरर फाइनेंसिंग ये सारी चीज़ें ना कर सकें और अखंडता बनी रहे पूरे जो है अंतर्राष्ट्रीय फाइनेंशियल सिस्टम की वित्तीय प्रणाली की। ठीक, FATF एक पॉलिसी मेकिंग बॉडी है, पॉलिसी नीति बनाता है और नेसेसरी पॉलिटिकल विल जनरेट करता है कि जो है आपका राजनीतिक इच्छा शक्ति होनी चाहिए, नेशनल लॉ लॉ बनने चाहिए, रेगुलेटरी जो है रिफॉर्म होने चाहिए, ताकि जो है आपका टेरर फंडिंग और आपका जो मनी लॉन्ड्रिंग खत्म हो सके, ठीक। और इसमें मनी जो FATF है मॉनिटर भी करता है प्रोग्रेस, पीयर रिव्यू कराता है मेंबर कंट्रीज का, ठीक, म्यूचुअल इवैल्यूएशन मतलब इंडिया का Pakistan से, मतलब बाकी कंट्री, इंडिया के Pakistan, Pakistan का अगर इवैल्यूएशन इंडिया करेगा तो वो तो हमेशा ही बोलेगा Pakistan की ये तो हमारे खिलाफ रहता है, ठीक। तो ये सारी चीज़ें हैं। 2000 से अगर देखा जाए तो FATF ने FATF ब्लैकलिस्ट भी चालू कर रखा है, जिसमें कॉल फॉर एक्शन होता है कि इनके खिलाफ कुछ अनुबंध मतलब कुछ ऐसे जो है प्रतिबंध प्रतिबंध लगाने पड़ेंगे व्यक्ति तौर पे। और साथ ही साथ FATF grey list भी होती है, जिसको बोला जाता है अदर मॉनिटर्ड, मतलब यहाँ निगरानी की जा रही है ज्यूरिसडिक्शंस, ठीक, अन्य निगरानी क्षेत्राधिकार। तो ये सारी चीज़ें थी। आज के जो क्वेश्चन है काफ़ी इंपॉर्टेंट है और 43 नंबर का क्वेश्चन देखिए आ चुके हैं, 28 जून का क्वेश्चन है आपका। Daily UPSC J mains GS answer writing free practice only UPSC करके एक चैनल हमारा टेलीग्राम पे, आप, आप लोग ज्वाइन करके डिस्कशन ग्रुप ज्वाइन कर ली, वहाँ जाके आप लोग इसका मैंने वीडियो भी डाल रखा है कैसे ज्वाइन करना है। आपको एक ब्रीफ नोट लिखना है भक्ति मूवमेंट पे, ठीक, भक्ति मूवमेंट पे ब्रीफ नोट लिखना है, इंपॉर्टेंट है। और हम लोग आगे अपने फेवरेट सेक्शन पे कॉमन है आईएसपी से, इसमें किस तरीके से प्रीलिम से क्वेश्चन को सॉल्व करना होता है इस पे हम लोग ध्यान देते हैं। देखिए आईएनएस विक्रांत जो है उससे संबंधित कुछ कथन दिए गए हैं, बताना है आप लोगों को कौन सा सही है। देखिए आईएनएस विक्रांत में क्या हुआ है कि ये एक एयर कंपोनेंट है, इसमें 30 एयरक्राफ्ट, अब ये युद्ध पोत है आप समझना, ठीक, जो जिसमें कि ऊपर से जो है हेलीकॉप्टर, फाइटर जेट्स और ये सब कमोव एयरबोर्न जो हेलीकॉप्टर, ये सब लोग उस पर खड़े हो सकते हैं, ठीक, वहीं से चाह भी सकते हैं। समुद्र में आप समझ लो एक आपकी एयर स्ट्रिप बन गई है पूरी। तो ये सारी चीज़ें बिल्कुल सही है, ये आप लोग इसको देख लेना कौन कौन से हैं हेलीकॉप्टर, सही स्टेटमेंट है। अगला है कि इस वेसल का नाम विक्रांत जो है किया गया है और ये जो पहले एक कैरियर था, एयर कैरियर था नेवी का, उसी के नाम पर रखा गया। अभी डीकमीशनड हो चुका है, उस पर एक बाइक भी आई थी, ठीक, तो उसके लोहे से बनाएंगे ऐसी बात थी, तो अब ये फिर से इसको लाया जा रहा है। और मोदी जी ने इसकी समीक्षा करी है अभी आपका ये पहला मतलब ये स्वदेशी एयरक्राफ्ट कैरियर है आईएनएस विक्रांत आईएसई वन, जो कि जो हमारा आत्मनिर्भर भारत वाला जो मुहिम चल रही है उसका पार्ट है। तो देखिए यहाँ पे तीसरा स्टेटमेंट गलत है, मोदी जी ने नहीं बल्कि defence मिनिस्टर राजनाथ सिंह जी ने किया है ये। और I N S Vikrant I S C one, ठीक, और आईएनएस विक्रांत जो है ये कमीशनड हो जाएगा 2022 तक। ये इंडिया का ओनली एयरक्राफ्ट कैरियर है अभी इस समय, ठीक। और इसके अलावा एट मतलब अभी जो है इस समय इंडिया का ओनली एयरक्राफ्ट कैरियर कौन सा चल रहा है आपका रशियन ओरिजिन आईएनएस विक्रमादित्य, ठीक।
I N S Vikramaditya. अब ये 2022 में आ जाएगा तो दूसरा भी हो जाएगा। एयर स्ट्रिप आप समझ लो, एयर कैरियर है ये। ठीक, अगला क्वेश्चन ये है मैरीटाइम स्टेट डेवलपमेंट काउंसिल। अब देखिए कल हम लोग ने गाँव आपका गुजरात से संबंधित समुद्री वाला किया था, ये देखिए आज क्या है, समुद्री राज्य विकास परिषद, मैरीटाइम स्टेट डेवलपमेंट काउंसिल से संबंधित कुछ स्टेटमेंट दिए गए हैं, बताना आप लोगों को कौन कौन से सही हैं। ये 2001 में चालू किया गया था, नहीं 2001 में नहीं, उन्नीस सौ सत्तानवे में किया गया था, इसलिए पहला गलत हो गया। और अगर पहला गलत हो गया तो ये गलत, ये गलत, ये गलत, सी ऑप्शन हो जाएगा। लेकिन चलिए हम लोग पढ़ लेते हैं। एम एम एस डी सी जो है कि एपेक्स एडवाइजरी संस्था है, ध्यान रखना, एडवाइस करती है किस तरीके से जो समुद्री सेक्टर है उसका विकास हो सके, और ये एम करती है कि इंटीग्रेटेड डेवलपमेंट हो सके मेजर और नॉन मेजर पोर्ट्स का, जो आपके पोर्ट्स हैं उनके संबंधित। तो पोर्ट संबंधित देखिए आप लोगों को दो कमेंट आज करने हैं, दो चीज़ें घर पे पढ़नी है। एक तो सागरमाला प्रोजेक्ट और दूसरा जो है मैप बनाना है कि जो है मेजर पोर्ट्स कौन-कौन से हैं, कौन-कौन सी स्टेट्स में है। कमेंट भी कर सकते हो आप, लिख भी सकते हो, ठीक। इसके अलावा जो है मेन वर्क इसका यही है कि असेस करे, to assess in consultation with state government के साथ में असेसमेंट करे, बातचीत करे, परामर्श करे, और जो भी डेवलपमेंट हो रहे हैं एग्जिस्टिंग या फिर नए माइनर पोर्ट्स को, उनके बारे में जो है डायरेक्टली जो है या फिर कुछ जो है पार्टिसिपेट करते हुए उन पोर्ट्स को अच्छे से अच्छा बनाना है। उन्नीस सौ सत्तानवे में ये चालू हुआ था। एपेक्स एडवाइजरी बॉडी है, ध्यान रखना, मेजर और नॉन मेजर पोर्ट्स को जो है बढ़ावा देता है। और साथ ही साथ इसमें अभी जो आपके पोर्ट के शिपिंग के वाटरवे के जो मिनिस्टर ऑफ स्टेट है मनसुख मांडविया, ठीक, इन्होंने जो अठारहवीं मीटिंग थी एमएसडीसी की और वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से किया गया और ऑर्गेनाइज्ड बाई, किसने ऑर्गेनाइज की थी इस मीटिंग को? Ministry of port shipping and waterways. इसी के साथ में आज का सेशन हमारा खत्म होता है। अगर आप लोग को अच्छा लगा तो प्लीज लाइक का बटन तोड़िए और जो है शेयर और सब्सक्राइब करके ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को जोड़िए इस मिशन में, जिसमें हम लोग current affair के थ्रू माध्यम से सारे के सारे जो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों का सिलेक्शन करना चाहते हैं। देखिए UPSC और EPFO का कंप्लीट पेड ग्रुप या फिर सिर्फ टेस्ट सीरीज का पेड ग्रुप चालू है। ज़्यादा जानकारी के लिए eight five six four double eight zero five three zero nine six nine six zero double six zero eight nine पे कॉल कर सकते हैं आप लोग। चलिए कल फिर से मुलाकात होगी आप लोग से सुबह छः बजे, तब तक के लिए आप लोग से लेते हैं अलविदा। खूब पढ़िए, सुरक्षित रहिए। जय हिंद, जय Bharat, all the very best है, वंदे मातरम।